नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel AAJ STUDY OFFICIAL पर। तो आज हम बात करेंगे महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव 2024 की, जिसमें महायुति ने बहुमत का आंकड़ा पार करते हुए बड़ी जीत हासिल की है। दोस्तों, इस चुनाव में महिला वोटरों की जबरदस्त भागीदारी देखने को मिली और इसे लाडली बहन योजना की सफलता से जोड़ा जा रहा है। तो आज अपने इस वीडियो में हम डिटेल से जानेंगे महायुति की जीत और mva के हार के पीछे के कारण को। साथ ही दोस्तों, हम ये भी समझेंगे कि लाडली बहन योजना ने महिलाओं को वोटिंग के लिए कैसे प्रेरित किया, महिलाओं वोटरों की ऐतिहासिक भागीदारी और इसका चुनावी परिणामों पर प्रभाव के बारे में भी हम बात करेंगे। साथ ही दोस्तों, congress और महायुति की नीतियों की तुलना करेंगे और इस चुनाव से जुड़ी कुछ अहम बातें जैसे कि मतदान प्रतिशत और क्षेत्रों की दिलचस्प कहानियों के बारे में भी चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं और जानते हैं कि इस बार के maharashtra chunav में क्या-क्या खास रहा और ये नतीजे आने वाले दिनों में क्या मायने रखते हैं। तो दोस्तों, maharashtra में इस बार महायुति, जिसमें कि bjp, एकनाथ शिंदे की shiv sena और AjitPawar की NCP शामिल है, इसने बहुमत का आंकड़ा पार कर लिया है। इसके साथ ही राज्य में महायुति की सरकार बनने का रास्ता साफ हो गया है। तो दूसरी ओर maha vikas aghadi, जिसमें कि shiv sena, उद्धव गुट वाला, congress और NCP sharad pawar गुट वाला शामिल थे, वो बहुमत के आंकड़े से बहुत ज्यादा पीछे रह गई। अब बात करें अगर दोस्तों महिला वोटरों की, तो इस बार के चुनाव में कुल 66.05% मतदान हुआ, जो 2019 के चुनावों से लगभग 5% ज्यादा है। खास बात यह रही दोस्तों कि इस बार महिला वोटरों की भागीदारी ने रिकॉर्ड तोड़ दिया। चुनाव आयोग के आंकड़ों के मुताबिक कुल 6 करोड़ 44 लाख वोटरों में से 3 करोड़ 6 लाख महिलाओं ने वोट डाले। महिला वोटरों की बड़ी भागीदारी ने साफ संकेत दिए कि वो इस चुनाव में बड़ी भूमिका निभाने के लिए तैयार है। आपको बता दूं कि करवीर विधानसभा क्षेत्र में सबसे ज्यादा चौरासी पॉइंट छियानवे प्रतिशत मतदान हुआ, जिसमें महिलाओं की बड़ी संख्या शामिल थी। अब यहाँ पे एक सवाल उठता है दोस्तों कि इस बार महिला वोटरों में इतनी जागरूकता कैसे आई, तो इसका जवाब है लाडली बहन योजना। जी हाँ, महायुति ने सत्ता में रहते हुए लाडली बहन योजना शुरू की थी, जिसके तहत महिलाओं को हर महीने 1500 रुपए की आर्थिक सहायता दी जाती थी। चुनाव प्रचार के दौरान महायुति ने वादा किया था कि यदि वो सत्ता में लौटते हैं तो ये राशि बढ़ाकर 2100 रुपए प्रति माह कर दी जाएगी। अब इस योजना का असर इतना बड़ा रहा कि congress को भी महालक्ष्मी योजना के तहत महिलाओं को 3000 रुपए महीने और मुफ्त बस यात्रा का वादा करना पड़ा। हालांकि दोस्तों, महिलाओं ने congress की बजाय महायुति के वादों पर ज्यादा भरोसा जताया। आपको बता दूं कि चुनाव आयोग के मुताबिक करवीर, चिमुर, ब्रह्मपुरी, निवासा, कागल, आमरोरी, नवापुर, शाहूवाड़ी और काड़े गांव जैसे क्षेत्र में महिला वोटरों ने बड़े पैमाने पर मतदान किया है। अब दोस्तों, महायुति ने महिलाओं को साधने के लिए लाडली बहन योजना का जमकर प्रचार किया। इस योजना के लिए bjp, शिवसेना और NCP AjitPawar गुट वाली, इन्होंने मिलकर घर घर संपर्क अभियान भी चलाया। वहीं congress की महालक्ष्मी योजना को लेकर जनता में ज्यादा विश्वास नहीं दिखा। इसका मुख्य कारण ये था कि congress के पास maharashtra में कोई ठोस नेतृत्व या भरोसेमंद चेहरा नहीं था, जबकि महायुति ने सत्ता में रहते हुए योजनाओं को लागू करके दिखाया था। चलिए अब बात करते हैं इस चुनाव के नतीजों के कुछ खास बातों के बारे में। तो सबसे पहले इसकी जो सबसे बड़ी खास बात रही वो है मतदान प्रतिशत। तो दोस्तों, maharashtra में इस बार 9 करोड़ 70 लाख मतदाताओं में से छियासठ पॉइंट जीरो पांच परसेंट ने अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया। ये पिछले चुनाव से कई ज्यादा था। दूसरा, महिला वोटरों की संख्या। कुल 4 करोड़ उनहत्तर लाख महिला वोटरों में से बड़ी संख्या में महिलाओं ने पहली बार मतदान किया। इसके बाद दोस्तों सबसे ज्यादा और सबसे कम मतदान की बात करें तो करवीर विधानसभा क्षेत्र में चौवालीस पॉइंट छियानवे प्रतिशत मतदान के साथ सबसे ज्यादा वोटिंग हुई, जबकि कोलाबा विधानसभा क्षेत्र में चौवालीस पॉइंट चौवालीस परसेंट के साथ सबसे कम वोटिंग हुई। अब मेरी राय में दोस्तों इस बार का चुनाव कई मायनों में ऐतिहासिक रहा। सबसे बड़ी बात यह रही कि महिलाओं ने इसमें बड़ी भागीदारी दिखाई। लाडली बहन योजना जैसे कदम केवल चुनावी रणनीति नहीं थे, बल्कि महिलाओं को सशक्त बनाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण पहल थी। हालांकि हमें यह भी ध्यान रखना चाहिए कि ऐसी योजनाएं सिर्फ चुनाव तक सीमित ना रहे। यदि महायुति वादे के मुताबिक योजना की राशि बढ़ाती है और महिलाओं के कल्याण के लिए अन्य ठोस कदम उठाती है तो ये राज्य की राजनीति में एक पॉजिटिव बदलाव होगा। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या इस चुनाव में सच में लाडली बहन योजना इस जीत की सबसे बड़ी वजह रही या फिर अन्य कारण भी थे? अपनी राय हमें कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिएगा और साथ ही हमारे चैनल आज STUDY OFFICIAL को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अब मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.